हेलो एवरीवन, चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत थोड़ी सी धक्का मुक्की से करते हैं। ये देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे। ओहो हो, एक लड़की दूसरी लड़की को धक्का दे रही है, लात मार रही है एक्चुअली I should say. अब देखिए यहाँ एक लड़की ताकत लगा के एक लड़के को धक्का दे रही है और इतनी तेजी से कि वो गिर गया। अब ये दोनों इंस्टेंसेस देख के क्या आपको लगता है कि यहाँ कुछ गलत हो रहा है? बिल्कुल, यहाँ हो रहा है tort कमिट। I know थोड़ा सा अदरंगी वर्ड है, फर्स्ट टाइम सुन रहे होगे, मतलब नहीं पता होगा, पर टेंशन किस बात की है, मैं हूं ना मतलब समझाने के लिए। tort का मतलब होता है रॉन्ग। अब आप सोचेंगे इतना वियर्ड वर्ड का आइडिया कहाँ से आया? एक्चुअली क्या है, हम इंडियंस की आदत है, हम अपनी डिक्शनरी ना बाहर की डिक्शनरी से भरते हैं। तो लैटिन में एक वर्ड था टॉटम, बस वहीं से हमने पकड़ लिया ये वर्ड tort. लेकिन भाई गलत तो बहुत सारे प्रकार का होता है, कुछ सिविल नेचर का होता है, कुछ क्रिमिनल नेचर का होता है, कुछ पब्लिक नेचर का होता है, कुछ प्राइवेट नेचर का होता है। तो अब गलत को किस तरह से माने हम? ये बोलते हैं हर एक गलत चीज tort नहीं होती है। अच्छा हाँ, यहाँ पे बच्चों का बहुत कंफ्यूजन होता है, उनको लगता है सारे गलत मतलब tort. नहीं, ऐसा नहीं है। हर एक रॉन्ग चीज tort नहीं होती है, मान के रखिएगा। सिर्फ वही चीजें जो कि सिविल रॉन्ग में आती हैं, सिर्फ और सिर्फ वही tort मानी जाती हैं। मतलब एक ऐसी चीजें जो कि सिर्फ एक पर्टिकुलर इंसान को ही तकलीफ दें। I hope आपको सिविल रॉन्ग और क्रिमिनल रॉन्ग में तो डिफरेंस पता होगा ही होगा। नहीं पता है तो इसी चैनल पे मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है civil wrong versus criminal wrong, आप वो जाके देख सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एज वेल एज ऊपर ब्लिंक होता हुआ दे दूंगी। सो ये बोलते हैं कि क्रिमिनल रॉन्ग tort में नहीं आते हैं, सिर्फ और सिर्फ सिविल रॉन्ग आते हैं tort में। बट फिर क्वेश्चन वही अराइज होता है कि क्या सारे सिविल रॉन्ग torts होते हैं? तो उसका आंसर भी है नहीं, सारे सिविल रॉन्ग्स tort नहीं होते हैं। कुछ सिलेक्टेड सिविल रॉन्ग्स होते हैं, कुछ सिलेक्टेड सिविल गलतियां, गलत चीजें होती हैं जिनको हम tort बोलते हैं। तो अब I hope आपको tort वर्ड तो समझ आ ही गया होगा, जिसका मतलब है गलत चीज, कोई गलती। कौन सी गलती? सिविल नेचर की गलती। सिविल नेचर की सारी गलतियां tort होती हैं? नहीं, कुछ सिलेक्टेड सिविल नेचर की गलतियां ही tort मानी जाती हैं।
जैसे कि किसी को धक्का दे देना, किसी को डिफेम करने की कोशिश करना, किसी को डराने की कोशिश करना, ये सारी चीज़ें सिविल रॉन्ग्स में आती हैं और इन्हें TORTs माना जाता है। ये बोलते हैं according to section 2 subsection M of Limitation Act 1963। Now what is this Limitation Act? Limitation Act वो एक्ट है जिसके अंदर दिया हुआ है कि अगर कभी आपके साथ कुछ गलत होता है तो कितने टाइम पीरियड के अंदर अंदर ही आप उस चीज़ के रिगार्डिंग केस कर सकते हैं। हर एक चीज़ की एक लिमिट होती है, हर एक चीज़ का लिमिटेड टाइम पीरियड होता है, तो वो सारे पीरियड्स लिमिटेशन एक्ट में मेंशन हैं। इन्होंने सेक्शन टू एम में TORT की डेफिनेशन दी हुई है। ये बोलते हैं tort means civil wrong which is not exclusively a breach of contract और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। ये सिविल रॉन्ग तो है लेकिन सिर्फ और सिर्फ ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट या ब्रीच ऑफ ट्रस्ट नहीं है। इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो सिविल रॉन्ग्स में आती हैं जिनको हम TORT मानते हैं। सो, यहाँ से हमें दो एलिमेंट्स पता चलते हैं TORTs के बारे में। कौन-कौन से? पहला है a tort is a species of civil injury of wrong as opposed to criminal wrong. मतलब ये सिविल रॉन्ग है, क्रिमिनल रॉन्ग नहीं है। और दूसरा कि that every civil wrong is not a tort. हर सिविल रॉन्ग TORT नहीं होता है। That's it for this video. I know बहुत ही प्रिसाइज सा छोटू सा ये वीडियो था जिसमें मैं सिर्फ आपको TORT का मतलब समझाना चाह रही थी एंड आई गेस वो सक्सेसफुल हो गया है, आपको TORT का मतलब समझ आ गया है। बट मैं आपको सिर्फ TORT का मतलब समझा के ही चीज़ें ख़त्म नहीं कर दूंगी। मैं आपको TORT के बारे में बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से पूरा का पूरा ये एक्ट समझाऊंगी। सो, इसके आगे की जितनी भी फर्दर वीडियोस हैं इस प्लेलिस्ट में वो सारी की सारी इसी से रिलेटेड होने वाली हैं जिसमें मैंने law of torts को पूरी तरह से कवर किया है, एक एक पॉइंट को अच्छे से डिटेल वे में कवर किया है। सो, अगर आपको TORT को बहुत अच्छे तरीके से समझना है तो ये इस पूरी प्लेलिस्ट की वीडियोस देख डालिए। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, एज वेल एज आपको वीडियो के एंड में भी ब्लिंक होता हुआ स्क्रीन पे दिख जाएगा। अगर आपको TORTs के नोट्स चाहिए तो उसके लिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं WhatsApp नंबर पे जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। बाकी कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी जाके पहले वही काम कीजिए, क्योंकि इस चैनल पे फ्यूचर में बहुत कुछ आने वाला है आप लोगों के लिए। Thank you so much for watching this video.